अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स, आज हम सीधे अपने टॉपिक पे आ जाएंगे विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। आज जो हमारा टॉपिक है वो है group of integers under multiplication modulo n. कल का जो टॉपिक था वो था group of integers under addition modulo n, ठीक है। उसमें और इस ग्रुप में एक बहुत ही बारीक फर्क है, ठीक है। जो हमने कल पढ़ा था वो हमने ऐसे पढ़ा था, जेड एन है ना, Z N is equal to, इसमें जो एलिमेंट्स थे वो है zero one two up to n minus one, मतलब इसमें जो थे वो एन एलिमेंट्स थे, ठीक है। और जो ऑपरेशन थी वो हमने आपको कल बताई है, वो थी एडिशन मॉड्यूलो एन, मतलब इस सेट में से हमने दो एलिमेंट्स को अगर एडिशन मॉड्यूलो करना था, पहले उन दो एलिमेंट्स को सम करना था, फिर उनको डिवाइड बाय एन करना था, जो वहां से रिमाइंडर आएगा वही एक्चुअली इसमें एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल कल का टॉपिक है, इसमें उतना मसला नहीं है। आज का जो टॉपिक है वो है multiplication modulo n, ठीक है। ये वाली multiplication modulo n, इस वाले को हम डिनोट करते हैं ऐसे, ठीक है, और multiplication modulo n, ठीक है। मैं आपको ये एक एग्जांपल से समझाऊंगा कि ये ग्रुप है क्या, इसमें असल कॉन्सेप्ट है क्या, ठीक है। सपोज मेरे पास एक सेट है जी, उसको मैं जी नाम रखूंगा, इसमें ये वाले एलिमेंट्स हैं, इसमें भी इंटीजर ही होते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें पॉजिटिव इंटीजर होते हैं। पॉजिटिव इंटीजर मतलब ग्रेटर और इक्वल टू वन। जो जेड एन था ना, वहां नॉन नेगेटिव इंटीजर्स थे, जीरो से ऊपर, ठीक है। यहां जो इंटीजर होते हैं, कौन से इंटीजर, ठीक है, देखिए x belongs to z, वो इंटीजर, ठीक है, x belongs to z such that, ठीक, this x is greater or equal to 1। अभी मैंने कहा ना पॉजिटिव इंटीजर्स, लेकिन n से छोटे, ये वाला n जो आपको n दिया होगा वहां क्वेश्चन में, ठीक है, x less than n greater और इक्वल टू वन, लेकिन कौन से x? सारे x नहीं आएंगे जो n से छोटे हैं और वन से ग्रेटर और इक्वल टू, वही x आएंगे जिनका जीसीडी n के साथ वन है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है this x and n must be co-prime, मतलब this x and n have a only one common factor, that is one, ठीक, ये इसका मतलब है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पे एक एग्जाम्पल लूंगा, आपको ये बहुत आसानी के साथ समझ में आ जाएगा, ठीक है। सपोज n is three, मैंने n three लिया, यानी कि multiplication modulo थ्री। आप मुझे बताइए g क्या आ जाएगा, what will be the g? देखिए आराम से देखिए, वो integer x belongs to z, वो इंटीजर इस सेट में आएंगे, this x is great, यहां पर तो हमेशा आएगा ग्रेटर और इक्वल टू वन, because मैंने पहले ही कहा है ये पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं इस सेट में, लेकिन n का मतलब है लेस देन थ्री, ठीक है। कौन से इंटीजर आएंगे? Such that GCD of x and three is equal to one. अब मुझे बताइए इस सेट में से कौन एलिमेंट्स आएंगे ग्रेटर और इक्वल टू वन? अगर मैं x को वन दूंगा, क्या वन और थ्री का जीसीडी वन है? यस, तो वन आ जाएगा। X greater और इक्वल टू टू, वन सॉरी, तो इसमें टू भी आएगा, लेकिन क्या उसके बाद चेक करना है क्या टू और थ्री का जीसीडी वन है, मतलब क्या इनमें एक ही फैक्टर कॉमन है, दैट इज वन, यस है, हो गया ये, बस यही दो आएंगे ना, बिकॉज लेस देन थ्री है और इंटीजर है, तो इसमें, इसमें क्या क्या आएगा, या आएगा वन, चांसेस क्या क्या है, वन एंड टू में से ही चांसेस है, उसी में हमें ढूंढने हैं कि इसमें कौन कौन से इंटीजर्स फॉल करेंगे, वही इंटीजर फॉल करेंगे जहां x और थ्री का जीसीडी वन है, यही दो एलिमेंट्स आ जाए, ठीक है, ठीक है। अब मुझे बताइए आप, इसको आप रब कीजिए। अब अगर मैं एन सेवन लूंगा, ठीक है, तो जी क्या आ जाएगा? जी आ जाएगा वो इंटीजर्स है ना such that x greater or equal to one less than seven, जिनका जीसीडी सेवन के साथ वन है, ठीक है, इज इक्वल टू वन। अब आप मुझे बताइए इसमें कौन कौन इंटीजर फॉल करेगा? क्या वन फॉल करेगा? Yes, because GCD of one and seven is one. क्या टू फॉल करेगा? Yes, because GCD of two and seven is one. Three करेगा फॉल? यस। फोर करेगा, फाइव भी करेगा, सिक्स भी करेगा, सेवन, सेवन लेना ही नहीं है बिकॉज यहां पे लेस देन है, ठीक है। This is the set of integers under multiplication modulo n, ठीक है। अच्छा, अब मैं एक एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा। This set of integers under multiplication modulo n is a group, ठीक है, लेकिन ऑपरेशन क्या है? Multiplication modulo n, ठीक। मैं यहां पे लूंगा एन फाइव क्वेश्चन। अब आप मुझे बताइए जी क्या आ जाएगा? जी में कौन कौन इंटीजर आ जाएगा? X belongs to Z, ठीक है, such that this x is greater or equal to 1 less than 5 with GCD x and 5 is equal to 1, ठीक है। कौन कौन एलिमेंट आ जाएगा? ये मुझे शो करना है कि ये ग्रुप है, इज ए ग्रुप अंडर क्या? अंडर दिस ऑपरेशन 5। बाकी ये 5 दिस वाली ऑपरेशन क्या है? दिस multiplication modulo 5 का मतलब क्या है? मतलब अगर मैं कोई भी दो एलिमेंट्स लूंगा इस सेट में से, अगर मैं उनको ऑपरेट करूं, पहले उनको डॉट करके फिर उनको डिवाइड करना है 5 से, जो रिमाइंडर आ जाएगा वही है इसका मतलब, ठीक है। मुझे शो करना है कि ये वाला सेट, ये ग्रुप है अंडर दिस ऑपरेशन, ठीक है। हम सोल्यूशन करेंगे। अब आप मुझे बताइए पहले इस सेट में कौन कौन से एलिमेंट्स आ जाएगा? 1 आएगा, 2 आ जाएगा, 3 आ जाएगा, 4 आ जाएगा, बस। क्यों 5 नहीं लेना है? बिकॉज लेस देन 5 है, वही एलिमेंट्स लेने हैं जिनका 5 के साथ जीसीडी 1 है, ठीक है।
पहली प्रॉपर्टी क्या है? क्लोजर प्रॉपर्टी, उसको मुझे सेटिस्फाई करना है। पहली यहाँ पे लिखूंगा मैं, पहली प्रॉपर्टी क्लोजर प्रॉपर्टी। इस सेट में से आप कोई भी दो इंटीजर ले लीजिए, उनको आप ये वाली ऑपरेशन अप्लाई कीजिए, जो मुझे रिजल्ट मिलना चाहिए वो इसी सेट में से होना चाहिए, ठीक है। Suppose I will take one and two belongs to G, one operate two क्या आ जाएगा? टू वंस, पहले मुझे डॉट करना है, टू इंटू वन कितना आ जाएगा? Two. Since two is less than five so divide नहीं हो सकता, तो टू ही आ जाएगा। क्या टू इसमें है? यस है, बिलोंग्स टू जी। आप कीजिए टू इंटू सपोज टू, पहले डॉट करना है, फोर आ जाएगा, फोर लेस देन फाइव है इसलिए फोर ही लिखेंगे। क्या फोर इसमें है? यस सर है। अब आप मुझे बताइए टू इंटू थ्री, पहले डॉट करना है, सिक्स आ जाएगा, सिक्स ग्रेटर देन फाइव है इसलिए डिवाइड हो जाएगा, जो रिमाइंडर आ जाएगा वही है वन, थ्री टू सिक्स, इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा, वन है इसमें, यस है। अच्छा आप मुझे ये बताइए थ्री इंटू थ्री, ये आ जाएगा डॉट नाइन, नाइन को फाइव से डिवाइड कीजिए वही आ जाएगा रिजल्ट फोर, because remainder लेना है। क्या फोर इसमें है? यस सर। आप कोई भी दो एलिमेंट्स लीजिए, यहां पे क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाएगी, ठीक है। हो गई क्लोजर प्रॉपर्टी। अब आप एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड कीजिए, दूसरी प्रॉपर्टी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या करना है, आप कोई भी तीन एलिमेंट्स लीजिए, suppose one into this operate three, पहले इनको कीजिए one operate three multiplication modulo two आ जाएगा सिक्स, लेकिन सिक्स को फाइव से डिवाइड करना है, आ जाएगा वन, वन इंटू वन। अब इनको कीजिए, ये आ जाएगा टू इंटू वन, टू ही है, लेस देन फाइव है, टू ही लेंगे, इंटू थ्री सिक्स, सिक्स का मतलब one. Associative property of these three elements hold. आप कोई भी तीन एलिमेंट्स ले लीजिए, आप इसी तरह कीजिए, you can easily solve this very property, ठीक है, it holds. अब मुझे बताइए आप आइडेंटिटी।
आइडेंटिटी क्या आ जाएगा बताओ बताओ। आइडेंटिटी आ जाएगा, मिसाल मैं टू एलिमेंट लूंगा इसमें से, टू को मैं क्या multiplication modulo करूं, this b, and I have already told you that this b should be in G, आपको बाहर नहीं निकलना है, so that I will get element back to. अब मुझे बताइए कि b इन एलिमेंट्स में क्या होना चाहिए। अगर मैं b को वन लूंगा, टू इंटू वन क्या आ जाएगा, टू ही आ जाएगा। चांसेस है, जरा चेक करते हैं। अगर मैं टू इंटू टू करूंगा कितना आ जाएगा, फोर, है ना, फाइव से लेस देन। टू इंटू थ्री क्या करूंगा, सिक्स, सिक्स का मतलब है वन, लेकिन टू मिलना चाहिए। That's not equal to, that's not equal to two into four आ जाएगा एट, एट का मतलब है three, that's not equal to two, है ना। इसी तरह अगर आप थ्री करेंगे ना, उसका भी आपको वन ही से multiplication modulo करना है टू गेट थ्री। फोर करेंगे ना, फोर को भी multiplication modulo वन ही करना है टू गेट फोर। इसीलिए सभी एलिमेंट्स का वन ही से multiplication modulo करना है to get element back, original element मुझे मिलना चाहिए। इसीलिए this very set, set of integers under multiplication modulo n जो है ना, इसकी जो आइडेंटिटी है वो वन है, ठीक है, आइडेंटिटी वन है क्योंकि उसी को मुझे multiplication modulo करना है टू गेट वन, आइडेंटिटी वन। जो जेड एन था ना, integer under addition modulo n, वहां आइडेंटिटी जीरो था because वहां ऐड करना था, यहां मल्टीप्लाई करना है, multiplication modulo, ठीक है, हो गया आइडेंटिटी। अब आप मुझे बताइए इनवर्स। इनवर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इनवर्स वहां पे क्या करना था, मुझे जीरो मिलना चाहिए था जेड एन में, यहां पे मुझे वन मिलना चाहिए, यानी आइडेंटिटी। सपोज टू एक एलिमेंट है, आप मुझे टू इनवर्स फाइंड कीजिए, मतलब क्या हो गया, टू को मैं क्या multiplication modulo करूं, suppose b, this b should be in this is equal to मुझे वन मिलना चाहिए। क्या ख्याल है, अगर मैं वन लूंगा, अगर मैं बी को वन लूंगा क्या जाएगा, टू इंटू वन is to.
है ना। टू इंटू वन is to, लेकिन मिलना क्या चाहिए? वन, लेकिन क्या मिला? Two. It means one is not the inverse of two, ठीक है। अब यहां आ जाइए, अगर मैं टू इंटू टू करूंगा ये आ जाएगा फोर, मगर मिलना क्या चाहिए? मुझे मिलना चाहिए वन आइडेंटिटी, लेकिन मिला क्या? Four. Four is not equal to one, it means four is not the inverse of two. अब मुझे बताइए अगर मैं थ्री करूंगा, two three six, six is equal to one, one मिला, वन तो मिला, it means one is, sorry, three is the inverse of two, ठीक है। को यहां पे क्या आंसर आ जाएगा? थ्री। मैंने कहा था अगर टू का इनवर्स थ्री है तो थ्री का इनवर्स टू है, ठीक है, थ्री का इनवर्स टू है, it implies two inverse is three. अगर आपको थ्री का इनवर्स चाहिए क्या करना पड़ेगा? मतलब थ्री को मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाई टू गेट वन, क्या करना पड़ेगा? थ्री इंटू टू, ये हो जाएगा सिक्स, सिक्स को डिवाइड करेंगे फाइव से, आ जाएगा वन, है ना। थ्री का इनवर्स भी मिला, टू का इनवर्स भी मिला, फोर का इनवर्स क्या मिलेगा? तो ये भी फोर का इनवर्स नहीं आ जाएगा। क्यों? Inverse of every element is unique, because two का इनवर्स थ्री है, थ्री का इनवर्स टू है, it means four का इनवर्स ना ही टू आ जाएगा ना ही थ्री आ जाएगा। अब दो ही, एक ही, दो ही एलिमेंट्स बचते हैं, या वन आ जाएगा या फोर आ जाएगा। क्या वन आएगा? Four into one is equal to four. मिलना क्या चाहिए मुझे? आइडेंटिटी मिलना चाहिए। It's not equal to one, it means one is not the identity, inverse, sorry. Therefore there is only one chance, four into four which is equal to, जब डॉट करेंगे सिक्सटीन, सिक्सटीन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा? वन। देयरफॉर फोर इनवर्स जो आएगा ना, hence all the properties are satisfied, we can easily say that this G is a group under multiplication modulo 5। ठीक है, ये ग्रुप बनेगा। सिमिलरली इसी को हम लिखते हैं ना, इसी को हम लिख सक-, लिखते हैं इसी ग्रुप को यू फाइव से, जो आपने किताब में पढ़ा होगा, और यू ऑफ फाइव। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है वो इंटीजर्स such that 1 is less or equal to x is less than 5 such that GCD of x and 5 is 1. ये है U5, यही है U5। तो कौन कौन एलिमेंट्स आ जाएंगे इसमें? 1 2 3 4। अभी मैंने शो किया ये ग्रुप है अंडर multiplication modulo 5, ठीक है। अब आप मुझे बताइए U7 में क्या आ जाएगा? वो एलिमेंट्स, वो integers greater और इक्वल टू 1 जिनका GCD 7 के साथ 1 है, 1 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, 3 आ जाएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, 6 आएगा, 7 नहीं आएगा because x must be less than 7। ये यहां तक रुकेगा। This is U7 and this is a group under multiplication modulo 7. अभी मैंने शो किया U of 5 is a group. Similarly, in the same way, you can easily prove that U of 7 is a group. अच्छा, आप मुझे बताइए U9 में क्या आ जाएगा? कौन कौन से इंटीजर 1 से ग्रेटर देन इंटीजर जिनका GCD 9 के साथ 1 है लेकिन लेस देन 9 लेना है, 1 आ जाएगा, यस, 2 आ जाएगा, यस, 3 नहीं आएगा because GCD of 3 and 9 is 3, 4 आ जाएगा, यस, 5 आएगा, यस, 6 आ जाएगा, no, because GCD of 6 and 9 is 3, 7 आ जाएगा, यस, 8 भी आ जाएगा। अच्छा, आप मुझे बताइए u of 10 क्या आ जाएगा? U of 10 और u of 10 ऐसे भी लिखते हैं, कौन कौन से एलिमेंट्स आ जाएगा? 1 आ जाएगा, 2 नहीं आएगा because 2 and 10 का GCD 2 है, 3 आ जाएगा, 4 नहीं आ जाएगा because 4 and 10 का GCD 2 है, 5 नहीं आ जाएगा, 5 और 10 का GCD 5 है, 6 भी नहीं आएगा, 2 है GCD, 7 आ जाएगा, 8 भी नहीं आएगा, 2 है GCD, 9 आ जाएगा। ठीक है, this will be a group under multiplication modulo 10. Similarly, similarly अब आपने सुना होगा u of n, जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा या जो अब पढ़ने वाले हैं ग्रेजुएशन, वो किसी भी बुक में देख सकते हैं u of n is equal to वो integers such that x greater or equal to 1 less than n such that GCD क्या आ जाएगा, x and n is 1. This is a group, ये ग्रुप है अंडर बाइनरी कंपोजिशन और ऑपरेशन this.
और ये कैसे डिफाइन होगी? विद। कैसे डिफाइन होगा ये? विद अगर इसमें से कोई भी दो एलिमेंट्स लूंगा, उनको मैं ऑपरेट करूंगा, रिजल्ट आ जाएगा सी। ये सी क्या है? C is the remainder, C is the remainder. Which remainder? मैंने लिखा है लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर। कौन सा रिमाइंडर, कब, व्हेन. वहां पे क्या था? A plus B is divided by n, यहां पे क्या है? A dot B, multiplication, B is divided by divided by n. ये ग्रुप बनेगा, इसी को कहते हैं group of integers under multiplication modulo n. यहां पे एक अहम जो क्वेश्चन बनता है जिस पे मैं कल एक और एग्जांपल लूंगा, एक दो एग्जांपल्स इनवर्स। मैं आपको एक क्वेश्चन एक्सरसाइज के तौर पे रख देता हूं यहां पे, आप मुझे फाइंड कीजिए, find inverse of 2 in U of 5 and find identity तो ऑलवेज 1 है, inverse of 3 in U of 9। और ऐसे भी होगा क्वेश्चन, ये ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। ये दो क्वेश्चंस आप सॉल्व करना। यहां पे मैं रुकता हूं। तो आज क्या हमने पढ़ा? Group of integers under multiplication modulo n. इन दो क्वेश्चंस को आप सॉल्व करना। कल बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ हम मिलेंगे, ऑर्डर ऑफ द ग्रुप, ठीक है। और इस ये वाला जो ग्रुप है ना, इसमें ऑर्डर फाइंड करना एक ट्रिक है जो मैं आपको कल सिखाऊंगा, और उसी में एग्जाम में भी एक क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। कल मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज।